नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल, जय भीम, जोहार। मेरा नाम है Navin Kumar. पंजाब की राजनीति में भूचाल मच गया है। दिल्ली में कन्हैया और जिग्नेश मेवाणी को कांग्रेस ने पार्टी में शामिल तो किया, लेकिन जहां उसकी सरकार है पंजाब में और हिलडुल कर चल रही थी, वहां नवजोत सिंह सिद्धू ने प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष के पद से इस्तीफा दे दिया केवल इकहत्तर दिन के बाद। देखिए कि 18 जुलाई को नवजोत सिंह सिद्धू को प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष बनाया गया था पंजाब का। इसके बावजूद कि कैप्टन अमरिंदर सिंह जो मुख्यमंत्री थे वो हरगिज नहीं चाहते थे कि सिद्धू को प्रदेश अध्यक्ष बनाया जाए, और उनके प्रदेश अध्यक्ष बनाए जाने के केवल एक महीने के बाद कैप्टन अमरिंदर सिंह ने मुख्यमंत्री की कुर्सी से इस्तीफा दे दिया। चन्नी को उनकी जगह मुख्यमंत्री बनाया गया। हल्ला मचा कि पहली बार पंजाब में एक दलित मुख्यमंत्री बनाया है। बीजेपी पर दबाव बनने लगा कि वो भी अपने सत्रह राज्यों की सरकारों में से किसी जगह एक दलित मुख्यमंत्री को स्थापित करे। बीजेपी सोच ही रही थी, इस दबाव को महसूस ही कर रही थी, यह समझ रही थी कि इसके बाद उसका कदम क्या होना चाहिए, क्योंकि चन्नी को मुख्यमंत्री बनाए जाने का बहुत बड़ा असर उत्तर प्रदेश में पड़ना तय था। लेकिन भविष्य की राजनीति कोई नहीं जानता था। आखिरकार नवजोत सिंह सिद्धू की महत्वाकांक्षाएं बर्दाश्त नहीं कर सकी पंजाब में एक दलित मुख्यमंत्री को। देखिए कि उनको 20 सितंबर को शपथ दिलाई गई थी और उसके बाद से ही वो परछाई की तरह मुख्यमंत्री चन्नी के साथ चल रहे थे। उनको सुपर सीएम कहा जाने लगा था। कैप्टन अमरिंदर सिंह ने कहा था कि यह कांग्रेस की राजनीति को ले डूबेगा। उन्होंने सीधे-सीधे आरोप लगाए थे कि मुख्यमंत्री के पद को नवजोत सिंह सिद्धू डिमीन कर रहे हैं, उसको नीचा दिखा रहे हैं और यह बर्दाश्त किया जाने लायक नहीं है। बाद में राहुल गांधी ने सिद्धू को समझाया कि देखिए सिद्धू साहब, ऐसे नहीं चल सकता, मुख्यमंत्री की कदर करनी पड़ेगी। कभी सिद्धू मुख्यमंत्री के कंधे पर हाथ रख देते थे, कभी सिद्धू मुख्यमंत्री का हाथ पकड़कर खींच लेते थे और पब्लिक में सार्वजनिक तौर पर ऐसा लगता था जैसे चन्नी सिद्धू के इशारे पर काम कर रहे हैं। लेकिन मंगलवार को जब मंत्रिमंडल बटा और सिद्धू की इच्छा के खिलाफ रंधावा को गृह मंत्री बना दिया गया, तब सिद्धू का धैर्य जवाब दे गया। दरअसल कैप्टन के इस्तीफे के बाद से ही सिद्धू को लग रहा था कि उनको मुख्यमंत्री बनाया जाए, जबकि कांग्रेस हाईकमान चाहता था कि सुनील जाखड़ मुख्यमंत्री बने। इस पर सिद्धू ने कहा कि नहीं, सिख बहुल राज्य में एक सिख को ही मुख्यमंत्री बनाया जाना चाहिए। इसके बाद पार्टी ने रंधावा का नाम चलाया, तो इस पर सिद्धू ने बवाल मचा दिया कि अगर जट सिख को ही मुख्यमंत्री बनाया जाना है तो फिर नवजोत सिंह सिद्धू में क्या बुराई है।
लेकिन पार्टी इसके लिए रजामंद नहीं हुई और जिस बैठक में मुख्यमंत्री तय किया जाना था उस बैठक से निकलकर नवजोत सिंह सिद्धू बाहर निकल गए, होटल से बाहर चले गए, अपना फोन स्विच ऑफ कर दिया और वो इतने परेशान थे कि उन्हें अपनी गाड़ी तक दिखाई नहीं दे रही थी। बाद में बताया गया कि सिद्धू साहब ये रही आपकी गाड़ी, आपके सामने खड़ी है, इससे आपको जाना है। और तब चन्नी का ऐलान हुआ मुख्यमंत्री के तौर पर। पहली बार पंजाब को एक दलित मुख्यमंत्री मिला। लेकिन कैप्टन अमरिंदर सिंह पंजाब की राजनीति के दूसरे ध्रुव बन गए हैं। उन्होंने मुलाकात करने का फैसला किया, दिल्ली आने का फैसला किया, जेपी नड्डा और अमित शाह से मुलाकात उनकी तय हुई। तो माना जा रहा है कि वो या तो बीजेपी में जाएंगे या बीजेपी को पीछे से सपोर्ट करेंगे। मतलब पंजाब की राजनीति में अब सबसे बड़ा चेहरा, सबसे बड़े खिलाड़ी अभी भी कैप्टन अमरिंदर सिंह बने हुए हैं। नवजोत सिंह सिद्धू के जाने के बाद कांग्रेस बुरी तरीके से भंवर में फंस गई है, क्योंकि इकहत्तर दिन में जो हुआ है वो कांग्रेस को चलाने वालों की समझ से बाहर है। पहले तो पार्टी नहीं चाहती थी कि सिद्धू को प्रदेश अध्यक्ष बनाया जाए, बनाना पड़ा। पार्टी नहीं चाहती थी कि कैप्टन अमरिंदर सिंह हटें, हटाना पड़ा या कहें उन्हें हटना पड़ा। पार्टी नहीं चाहती थी कि चन्नी मुख्यमंत्री बने, वो सुनील जाखड़ को या रंधावा को बनाना चाहती थी, लेकिन चन्नी को बनाना पड़ा। और पार्टी नहीं चाहती थी कि नवजोत सिंह सिद्धू इस वक्त केवल इकहत्तर दिन के बाद प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष की कुर्सी से हटे, लेकिन उन्होंने इस्तीफा दे दिया। अपने इस्तीफे में उन्होंने लिखा कि आदमी का पतन समझौते से शुरू होता है और मैं पंजाब के विकास और उसके कल्याण से समझौता नहीं कर सकता, इसलिए इस्तीफा दे रहा हूं। लेकिन कहा जा रहा है कि नवजोत सिंह सिद्धू बर्दाश्त ही नहीं कर पाए कि कैप्टन अमरिंदर सिंह के बाद अगर पंजाब का कोई अगला मुख्यमंत्री कांग्रेस की तरफ से हो सकता है तो वो उनके अलावा कोई और हो। चन्नी को मुख्यमंत्री बनाए जाने के दिन से ही सिद्धू भयानक नाराज थे, लेकिन उनको कम से कम संतोष था कि मुख्यमंत्री उनके इशारे पर काम करते हैं, वो जैसे चाहते हैं वैसे चलते हैं। लेकिन एडवोकेट जनरल की नियुक्ति में भी सिद्धू की नहीं चली और चन्नी ने अपनी पसंद का एडवोकेट जनरल बना दिया। इसके बाद से सिद्धू तमतमाए हुए थे, उन्हें लग रहा था कि मुख्यमंत्री उनके सुन नहीं रहे हैं। लेकिन जब रंधावा को गृह मंत्री बना दिया गया तब सिद्धू बर्दाश्त नहीं कर सके और उनकी महत्वाकांक्षाएं आड़े आने लगी। दरअसल ये खेल है कि एक दलित मुख्यमंत्री को बर्दाश्त करना नवजोत सिंह सिद्धू के लिए संभव नहीं रह गया था और उन्होंने हमेशा से सोच रखा था कि अगर कैप्टन अमरिंदर सिंह मुख्यमंत्री नहीं होंगे पंजाब के तो वो खुद होंगे और इसी के लिए वो तैयारी कर रहे थे। लेकिन सब मान रहे थे कि चुनाव के बाद ऐसा होगा अगर कांग्रेस वापस सत्ता में लौटती है तो।
लेकिन चन्नी के मुख्यमंत्री बनाए जाने से सिद्धू के सारे कैलकुलेशन, सारे समीकरण गड़बड़ हो गए थे और उनको लगने लगा था कि अगर कांग्रेस सत्ता में वापस लौट भी आती है तो उनका नंबर मुख्यमंत्री के तौर पर नहीं आने वाला है। दूसरी तरफ पार्टी हाईकमान सिद्धू के आचरण से बुरी तरीके से नाराज थे। सोनिया गांधी और राहुल गांधी लगातार सिद्धू पर नजर रखे हुए थे और वो मान रहे थे कि सिद्धू मुख्यमंत्री को अपने तरीके से काम नहीं करने दे रहे हैं। इससे पंजाब में अलग तरह की छवि बन रही थी कांग्रेस की, जो चुनाव में जाते हुए पार्टी के लिए कतई ठीक नहीं थी। ऐसा लग रहा था जैसे पार्टी कई हिस्सों में बट गई है। एक तरफ कैप्टन अमरिंदर सिंह हैं जिन्होंने अभी तक कांग्रेस नहीं छोड़ा है, दूसरी तरफ नवजोत सिंह सिद्धू हैं, तीसरी तरफ चन्नी हैं। मतलब एक ही पार्टी और चुनाव की तरफ बढ़ती हुई पार्टी तीन हिस्सों में बट गई। इससे कांग्रेस हाईकमान को बहुत दिक्कत हो रही थी और वो मान रहे थे कि इन सारी मुश्किलों, इन सारी दिक्कतों की जड़ नवजोत सिंह सिद्धू और उनकी महत्वाकांक्षा है। सिद्धू की वजह से कैप्टन अमरिंदर सिंह को मुख्यमंत्री की कुर्सी से इस्तीफा देना पड़ा, सिद्धू की वजह से चन्नी को मुख्यमंत्री बनाना पड़ा, सिद्धू की वजह से चन्नी अपने तरीके से काम नहीं कर पा रहे थे, उनकी पोजीशन ठीक तरीके से जस्टिफाई नहीं हो पा रही थी। और अंत में जब सिद्धू को लगा कि जैसे वो सरकार को, पार्टी को पंजाब में चलाना चाहते हैं वैसे वो नहीं चल रही, तो उन्होंने प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष के पद से भी इस्तीफा दे दिया। अब सवाल है कि पार्टी में अगला प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष कौन होगा और जो भी होगा वो चुनाव में उसका चेहरा कैसे सामने रखा जाएगा? क्या वो भावी मुख्यमंत्री के तौर पर सामने रखा जाएगा? क्या वो केवल प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष के तौर पर सामने रखा जाएगा? ये सारे सवाल तो हैं, लेकिन इस समय पंजाब की राजनीति में सिद्धू से ज्यादा नजर है कैप्टन अमरिंदर सिंह की। अच्छा, यहां पर एक बात और है, कैप्टन सब जानते हैं कि नवजोत सिंह सिद्धू को देखना तक पसंद नहीं करते और नवजोत सिंह सिद्धू तो क्या, उनकी परछाई तक को पसंद नहीं करते। लेकिन अब चूंकि नवजोत सिंह सिद्धू प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष नहीं, उन्होंने खुद ही इस्तीफा दे दिया है, तो क्या कैप्टन वापस उसी फॉर्म में अपनी पार्टी में काम करना चाहेंगे? क्या वो जेपी नड्डा और अमित शाह से मुलाकात जो उनकी तय है, क्या उसके बरक्स वो वापस कांग्रेस में ही अपनी गुंजाइश तलाशेंगे? और क्या कैप्टन चन्नी को मुख्यमंत्री मानेंगे और कांग्रेस के लिए काम करेंगे? ये सारे सवाल इस समय पंजाब की राजनीति में, देश की राजनीति में घूम रहे हैं। लेकिन सबसे बड़ी मुसीबत खड़ी हो गई है कांग्रेस के सामने, क्योंकि बाहर यह छवि गई है कि पार्टी के लोग, पार्टी के नेता एक दलित मुख्यमंत्री को हजम नहीं कर पा रहे हैं और नवजोत सिंह सिद्धू एक ऐसे खिलाड़ी हैं जो बार-बार हिट विकेट हो रहा है। अब सवाल यह भी उठ रहा है कि नवजोत सिंह सिद्धू का क्या होगा। अब कांग्रेस में दो बागी हो गए हैं, नवजोत सिंह सिद्धू और कैप्टन अमरिंदर सिंह। तो कैप्टन अमरिंदर सिंह कहां जाएंगे, नवजोत सिंह सिद्धू कहां जाएंगे और कांग्रेस पार्टी का अगला चेहरा कौन होने जा रहा है? ये सारे सवाल अब सामने हैं। लेकिन सबसे बड़ा सवाल इस समय भी यह है कि चुनाव में क्या कांग्रेस इस स्थिति का सामना करने के लिए तैयार है? जहां पार्टी फंस गई है वहां से आगे का रास्ता क्या होगा? Article19 India में इस वक्त के लिए इतना ही, लेकिन अगर आपने अभी तक हमको सब्सक्राइब नहीं किया तो कर दीजिए, बेल आइकॉन दबाइए और कमेंट करके बताइए कि हमारा वीडियो आपको कैसा लगा। नमस्कार।